मेरे पिताजी सिनेमा हॉल में टिकट फाड़ते थे।
हम्म।
तो लोगों ने बोला कि अरे सिनेमा हॉल में टिकट फाड़ने वाला का बेटा हवाई जहाज़ के इंजीनियर के जब मैं कार्यक्रम में आर्यन को लेके जाता था, आर्यन जब पाँच साल का था तो कहीं बहुत जगह मौका नहीं मिला, बहुत ऐसा प्रोग्राम खत्म होने के बाद मैंने रोया भी लेकिन पूछा, क्यों पिताजी रो रहे?
सर ऐसा हुआ कैसे बनेगा?
बोले, रो नहीं रहे बेटा, आँख में कुछ पड़ गया। मतलब चूँकि वो तो बच्चा था, उसको समझ में नहीं आता था कि प्रोग्राम हम किए या नहीं, उसको लगा हम तो गए।
उतनी खुशी नहीं होती है जितना कि बच्चे के नाम से पिता को जानते हैं लोग कि वो फलाने के, जैसे कि अभी इन्होंने बताया, देखिए कहते कहते इनकी तो आंखें भरी जाती है, तमाम सुनने वालों की भी आंखें भर जाती है कि यदि बेटे के नाम से पिता को जाना जाता है तो कितनी खुशी होती है। हर बाप का एक उम्मीद होता है, हर पिता का एक उम्मीद होता है कि मेरा बच्चा बड़ा होके मेरे नाम को रोशन करेगा। लेकिन यह एक ऐसे पिता हैं कि जिनका बच्चा बड़ा नहीं हुआ, लेकिन छोटा होके ही एक बहुत बड़ा नाम, इनके लिए एक बहुत बड़ा ब्रांड बना और इनका नाम बच्चे के नाम से इनका नाम रोशन हो रहा है।
स्टार हैं। उन्होंने आर्यन की चौथी फ़िल्म जो वेद तिवारी भैया इस फ़िल्म के प्रोड्यूसर थे तो उन्होंने उनके फ़िल्म के प्रोड्यूस प्रोड्यूस कर रहे थे तो उसी दरमियान कल्लू जी ने आर्यन से पूछा था कि तुम सिंगर बनना चाहते हो कि एक्टर बनना चाहते हो? तो आर्यन ने बोला था एक्टर। तो बोले कि भोजपुरी में एक्टर तो वही बनेगा जो सिंगर है, और तुम तो सिंगर हो नहीं, हम ये चाहेंगे कि तुम गाने शुरू करो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SAMRIDHI NEWS CHANNEL, मैं हूं अशोक तिवारी। आज मैं आपको, मैं आपको मिलवाने जा रहा हूं आर्यन बाबू के पिताजी सौरभ पाठक जी से। और आर्यन बाबू की गायकी आप लोगों ने सुना ही होगा, इतना सुंदर सुरीला आवाज़, आखिर वो जड़, वो पेड़ कौन है जिसके वो टहनी है, जिसके वो एक फल है, वो सौरभ पाठक जी हमारे साथ आज मौजूद है। और संजोग से आज हमारी इनसे मुलाकात हुई। हमें जहाँ तक लगता है कि आ, ये सौभाग्य मुझे पहली बार प्राप्त हुआ है, पहले भी इनका इंटरव्यू हुआ होगा, लेकिन रूबरू में हमें लगा कि हम करें, अच्छा लगेगा। क्या कहेंगे, कैसे हैं
आ, सबसे पहले स, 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 मैं बहुत अच्छा हूँ और उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे हैं, इसीलिए आप हमारे साथ हमारा इंटरव्यू ले रहे हैं। और सबसे पहले SAMRIDHI NEWS CHANNEL के जितने भी दर्शक बंधु हैं, मैं सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, वंदन करता हूँ कि आप SAMRIDHI NEWS को काफ़ी आगे लेके जाइए, ताकि हम जैसे कलाकार के पिता के लोगों को भी मौका मिल सके अपनी बातों को रखने का।
आप? ये बताइए कि हालांकि अभी तो आप बिल्कुल ही यंग है, काफ़ी युवा हैं, <laughs> लेकिन एक अच्छे कलाकार के पिता के रूप में लोग आपको देख रहे हैं। कहीं ना कहीं कलाकारों को बहुत आप प्रेम करते हैं। तमाम भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ के शायद ही कोई ऐसा कलाकार होगा जो आपको नहीं जानता है। और आप प्रयास करते हैं कि हर जगह आर्यन को आप ले जाते हैं, तमाम कलाकारों से मिलवाते हैं। आज एक साल का आपका मेहनत, आर्यन जिसे बता रहे थे कि एक साल, एक साल लगभग हम, हमको भोजपुरी इंडस्ट्रीज में आए हुए हुआ, और एक साल में भोजपुरी के तमाम दिग्गज दिग्गज कलाकारों से आपने आर्यन को मिलवा दिया। इतना मेहनत कैसे कर लेते हैं?
देखिए सर, मेहनत सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है ना कि जब आप किसी काम को लेकर शुरुआत करते हैं, मैं थोड़ा सा आपको आर्यन से पहले अपनी भाई के तरफ ले जाऊंगा। मेरा बड़ा भाई एरोनॉटिकल इंजीनियर में और वो अभी कतर में है और वर्ल्ड के सबसे बड़े एयरलाइंस में इंजीनियर है, कतर एयरलाइंस में है। तो जब मैं एक मिनट के लिए पीछे की तरफ ले जाऊंगा आपको कि जब मेरा भाई मेरे गांव में हर तरह के पोस्ट है, डीएम है, एसपी है, हाई कोर्ट के जज हैं, वकील हैं, सारे लोग हैं।
तो जब मेरे भाई ने बोला कि मैं हवाई जहाज़ का इंजीनियर बनना चाहता हूँ तो लोगों ने मजाक उड़ाया। तो ये बातें मेरे को दिल पर लगी थी और हम दोनों भाइयों ने मेहनत किया, पिताजी ने मेहनत किया और मेहनत का आज दिन रहा सर कि आज मेरा बड़ा भाई वर्ल्ड के सबसे बड़े एयरलाइंस में इंजीनियर है। तो हम लोगों ने जो सपने उसके लिए मैंने दिन रात मेहनत किया था, तेल बेचा, चिंगम बेचा, मार्केटिंग किया और अपने बड़े भाई को इंजीनियर बनाया। तो मैं इंटरवल की पहले की कहानी आपको सुनाया कि बड़ा भाई मेरा इतने बड़े पोस्ट पे गया आज। फिर जब हम स्कूल चलाते थे तो आर्यन को इस लाइन में इंटरेस्ट हुआ। तीन साल की उम्र में मैं स्कूल चलाता था तो आर्यन हल्का फुल्का डांस करता था। तो हमारे डुमराव महाराज आए थे तो वहीं बताया कि अरे बड़ी अच्छा लड़का है, कुछ कलाकारी कर रहा है, तो क्यों ना इसको आप इस लाइन में लेके आए। और हमारे एक मित्र थे संजय उपाध्याय जी थे, तो हम लोगों ने मिल करके बाबू को लाया और पाँच साल की उम्र में आर्यन ने पहली फिल्म किया था खेसारी जी के साथ। उसमें मुंबई में मेरे एक कंपनी में मेरा पैसा फंसा था, मैं उसी सिलसिले में गया था और उसी दरमियान संजय भूषण पटियाला जी से जो भोजपुरी के बहुत बड़े पीआरओ हैं, उनसे हमारी मुलाकात होती है और आर्यन की फिल्मी कैरियर शुरू होती है। और उस दरमियान हमारे पिताजी, हमारे गांव के लोग, पिताजी, हमारे गांव के तमाम सभी लोगों ने तरह तरह के मजाक उड़ाए उन लोगों ने, लेकिन कि ये क्या कहाँ लेके जा रहे हैं, क्या कर रहे हो। तो बहुत मेरे लिए चुनौतीपूर्ण था, चूँकि मैं चार स्कूल चलाता था और स्कूल के गार्जियन भी बहुत सारे लोगों ने बोलना शुरू किया, सर आप कहाँ लेके चले गए, आप स्कूल के एक बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं। मैं मीडिया से भी, मीडिया में भी काम कर चुका हूँ। तो बहुत मेरे लिए ये मतलब काफ़ी संघर्षपूर्ण लाइफ था। बहुत सारा ऐसा हुआ कि जब मैं कार्यक्रम में आर्यन को लेके जाता था, आर्यन जब पाँच साल का था तो कहीं बहुत जगह मौका नहीं मिला। बहुत ऐसा प्रोग्राम खत्म होने के बाद मैंने रोया भी, लेकिन पूछा क्यों पिताजी रो रहे? बोले रो नहीं रहे बेटा, आँख में कुछ पड़ गया। मतलब चूँकि वो तो बच्चा था, उसको समझ में नहीं आता था कि प्रोग्राम हम किए या नहीं, उसको लगा हम तो गए। लेकिन ऐसा कई रातें गुजरी जो हम हम लोगों ने रोक के गुजारा है। कई जगह ऐसे हुआ जहाँ प्रोग्राम में आर्यन को लोग मंच पर बुला लेते थे, हम लोगों को नीचे खड़ा रहना पड़ता था। कई जगह ऐसे बड़े मंच पे गए जहाँ लोग मुझे पहचानते थे एज ए एक प्रतिष्ठित डायरेक्टर होने के नाते, तो मैं मुंह बांध के नीचे की तरफ खड़ा रहता था भीड़ में और आर्यन मंच पे हुआ करता था। लेकिन जब आर्यन ने एक फिल्में की, दो फिल्में, पाँच फिल्में, आठ फिल्में की, धीरे धीरे लोगों ने जानना शुरू, आर्यन का एक लेबल बना। जब आर्यन को पहली बार सर मैं सरस सलील में बुला करके बेस्ट चाइल्ड एक्टर का अवार्ड मिला गया भोजपुरी के लीजेंड एक्टर चिंटू पांडे जी के द्वारा और उनके पिताजी राजकुमार पांडे जी के द्वारा, तो उस दिन बड़ी अच्छा महसूस हुआ कहीं ना कहीं कि नहीं, मैं जिस लाइन में लेके आ रहा हूँ, लोग आज मुझे सौरभ पाठक पूछिएगा आज भोजपुरी इंडस्ट्री में तो शायद मुझे कोई बता पाए, शायद आप भी मेरा नाम एक दिन पूछे तो सौरभ पाठक कौन है, मैं जबकि सब लोग मुझे आर्यन के पिता के नाम से आज जानते हैं, जबकि इससे पहले लोग मेरे नाम से मेरे पिताजी की वो वो सौरभ पाठक जी के पिताजी जो स्कूल चलाते हैं। लेकिन अभी स्थिति ये है कि मेरी भी पहचान आर्यन से होती है, हमारे पिताजी की भी पहचान कि वो आर्यन के दादाजी हैं। मतलब आज हमारे तीन जनरेशन की जो पहचान समाज में होने लगी है वो आर्यन की वजह से हो रही है। तो कहीं ना कहीं इसमें सबसे बड़ा श्रेय हम ये देना चाहेंगे हमारे भोजपुरी की जनता जनार्दन और शुरुआत दौर में जो संजय भूषण पटियाला जी ने और जिस ऑफिस हम लोग बैठ के, ये हंगामा मीडिया का ऑफिस है, अजय भूषण जी का सहयोग, अरविंद अकेला कल्लू जी जो हमारे जिला के चॉकलेटी स्टार हैं, उन्होंने आर्यन की चौथी फिल्म जो वेद तिवारी भैया इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे, तो उन्होंने उनके फ़िल्म के प्रोड्यूस प्रोड्यूस कर रहे थे तो उसी दरमियान कल्लू जी ने आर्यन से पूछा था कि तुम सिंगर बनना चाहते हो कि एक्टर बनना चाहते हो? तो आर्यन ने बोला था एक्टर। तो बोले कि भोजपुरी में एक्टर तो वही बनेगा जो सिंगर है और तुम तो सिंगर हो नहीं, हम ये चाहेंगे कि तुम गाने शुरू करो। तो आर्यन पिछले सावन में, ये दूसरा सावन आ गया, तो पिछले सावन में आर्यन के पहला सावन का गीत गाया था और सात लाख लोगों ने प्यार दुलार दिया था। तो हम लोग का मनोबल बढ़ा, उसके बाद हम लोगों ने गाना आर्यन को गवाना शुरू किया। उसके बाद एक मिलियन, दो मिलियन, पाँच मिलियन, दस मिलियन, बीस मिलियन, आज के आर्यन के कुछ वैसे गाने जिनके चालीस चालीस मिलियन व्यूज हैं, स्टेज पे भी तीस तीस मिलियन व्यूज हैं आर्यन के। तो कहीं ना कहीं वो जनता का प्यार दुलार है और अभी तक जनता के प्यार दुलार से आर्यन अठारह फिल्म कर चुका है। भोजपुरी की जितनी बड़ी कंपनियां हैं, टी सीरीज हो, वेब हो, डी आई सी भोजपुरी हो, फटाफट वायरल भोजपुरी हो, बी एफ टी एस हो, सुगंधा म्यूजिक हो, आर्यन बाबू इंटरटेनमेंट हो, आर्यन बाबू ऑफिशियल हो। अब अभी आप फिलहाल में आपने जैसा कि आर्यन के इंटरव्यू में आपने सुना कि अब हम लोगों ने अभी आदिसी फिल्म से एक से एक गाने का सिग्नेचर किया। अभी हम नीरज भी और भोजपुरी के पावर स्टार पवन सर के जो कंपनी है दीपक सिंह जी की, तो उनकी कंपनी में भी आर्यन के इक्यावन गाने का हम लोगों का साइन हुआ। तो तमाम सारी बड़ी बड़ी कंपनी आर्यन को साइन कर रही है। अभी हम लोग 21 तारीख से हमारे भोजपुरी के बहुत ही अच्छे प्रोड्यूसर वेद तिवारी भैया की एक बहुत प्यारी फिल्म की शूटिंग इलाहाबाद में होने वाली है, यश मिश्रा के साथ, जो भोजपुरी के स्टाइलिश स्टार कहे जाते हैं, तो उनके साथ आर्यन बाबू को उन्नीसवीं फिल्म की शूटिंग स्टार्ट होने वाली है। तो ये सब सर कहीं ना कहीं आ, कलाकारों का और उसमें मीडिया वाले भाइयों का भी हमारा बहुत सहयोग है कि अपना बहुमूल्य, क्योंकि मीडिया का किसी भी कलाकार का हो या किसी भी स्टार कलाकार का हो, नेता का, अभिनेता का, तो मीडिया का जो चौथा स्तंभ है हमारे समाज का, उनका एक बहुत बड़ा योगदान कहा जाएगा।
अच्छा ये बताइए पाठक जी, खुशी कितनी हो रही है? क्योंकि कहीं ना कहीं जिस तरह आर्यन बाबू इतने बढ़िया काम कर रहे हैं, जैसे कि आपने बताया कि एक समय था कि लोग जानते थे कि ये सौरभ पाठक हैं और किसी विद्यालय के डायरेक्टर हैं और सौरभ पाठक के नाम से लोगों को जाना जाता है, लेकिन आज पूरे भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्रीज में कोई ये नहीं जानता है कि सौरभ पाठक कौन है। ये सच्चाई भी है।
सही बात,
सौरभ पाठक नाम गुमनाम, मैंने भी पूछा था कौन है ये सौरभ पाठक, लेकिन आर्यन बाबू के पिताजी के नाम से सब लोग आपको जानते हैं।
याद है मुझे
तो खुशी कितनी हो रही है, चूँकि कहीं ना कहीं बच्चे के नाम से हम लोग को जाना जाता है तो बड़ा आनंद आता है। क्या कहेंगे आप?
सर। आप खुद मीडिया के एक स्तंभ है और आप समझ सकते हैं कि एक बाप के लिए इससे बड़ा गर्वान्वित का कोई विषय नहीं हो सकता है कि जब उसके पुत्र के नाम से पिता की चर्चाएं हों। तो हम लोग जब एक मार्केटिंग करते हैं तो उसमें एक चर्चा होती है कि जब किसी प्रोडक्ट से किसी का नाम जोड़ दिया जाए तो जान लो वो प्रोडक्ट चलने लगा। ऐसे लोग बोलते हैं कि जियो कौन है भाई, तो अंबानी जी की कंपनी है। तो उसी प्रकार आज आर्यन के नाम से जब लोग मुझे जोड़ते हैं तो मुझे अब इस बात का सुकून हो गया है कि अब आर्यन बाबू मार्केट में चल जाएंगे। क्यों? क्योंकि प्रोडक्ट से जोड़ दिया गया मुझे। क्योंकि Aryan Babu as a singer, as a Rai, as a singer हैं, एक बहुत अच्छे एक्टर हैं, एक बहुत अच्छे डांस भी करते हैं और बहुत अच्छा आज के दिन में तो मैं देख रहा हूँ आजकल एंकरिंग भी करने शुरू कर दिए आर्यन बाबू।
क्या बात
अभी भोजपुरी के अवार्ड शो हुआ था कलकत्ता में, मैं दिल से थैंक्स बोलना चाहूँगा भोजपुरी सिनेमा को, वेद तिवारी भैया को, उस मंच पे आर्यन को एज ए मतलब उन लोगों ने अपना भरोसा जताया और छः मिनट का वक्त दिया था कलकत्ता के जैसे इंडोर स्टेडियम में जहाँ पे हमारे महानायक अमिताभ बच्चन जी जैसे लोग परफॉर्म करते हैं, उस मंच पे आर्यन बाबू को परफॉर्म करने का मौका दिया गया। और मैंने भी एंकरिंग किया है, माननीय राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी तक का मैंने मंच का संचालन किया है। और वो संचालन उस जगह पे जाके आर्यन बाबू ने भोजपुरी सिनेमा में होस्ट किया था, तो मेरे को बहुत मतलब कभी कभी आँख से आंसू निकलते हैं, लेकिन वो खुशी के आंसू होते हैं।
बिल्कुल खुशी के आंसू होते हैं। और देखिए भाई आ, हर कोई चाहता है कि मेरी पहचान, मेरा नाम मेरा बेटा रोशन करे। हमारे नाम से हमारे बच्चे को लोग जाने तो उतनी खुशी नहीं होती है जितना कि बच्चे के नाम से पिता को जानते हैं लोग कि वो फलाने के, जैसे कि अभी इन्होंने बताया, देखिए कहते कहते इनकी तो आंखें भरी जाती है, तमाम सुनने वालों की भी आंखें भर जाती है कि यदि बेटे के नाम से पिता को जाना जाता है तो कितनी खुशी होती है। हर बाप का एक उम्मीद होता है, हर पिता का एक उम्मीद होता है कि मेरा बच्चा बड़ा होके मेरे नाम को रोशन करेगा। लेकिन यह एक ऐसे पिता हैं कि जिनका बच्चा बड़ा नहीं हुआ, लेकिन छोटा होके ही एक बहुत बड़ा नाम, इनके लिए एक बहुत बड़ा ब्रांड बना और इनका नाम बच्चे के नाम से इनका नाम रोशन हो रहा है। देखिए आर्यन बाबू इतना छोटी नौ साल की उम्र में अपने पिता को कितना अच्छा जगह, एक कितना बढ़िया नाम दिया कि नहीं पिताजी को गर्व हो कि आर्यन बाबू आर्यन बाबू के नाम से सौरभ पाठक को जाना जाता है।
और एक चीज़ सर आपके चैनल के माध्यम से, चूँकि आपका चैनल एक वैसा चैनल है, मैं गर्व से बोल सकता हूँ कि भोजपुरी के जितने भी एजुकेटेड पर्सन हैं, चाहे वो हमारे ज़िले की तमाम ब्यूरोक्रेट्स हैं, वो हर तरह के लोग, ये सिर्फ SAMRIDHI NEWS सिर्फ भोजपुरी कलाकारों के लिए नहीं, हर तरह की समस्याओं को दिखाती है। तो एक बहुत ही प्यारा मैसेज मैं समाज को देना चाहूँगा कि आर्यन के आने से सर इस इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा क्रांति आया है कि अच्छे अच्छे फैमिली के घर के बच्चे भी अब इंडस्ट्री में आ रहे हैं, सिंगर के तौर पे अच्छे अच्छे घर की बच्चियाँ, अच्छे अच्छे घर के बच्चे आ रहे हैं। और मैं उन सभी माँ बाप को एक इस समृद्धि चैनल के माध्यम से सर आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि जब कोई बच्चे उभर के सामने आते हैं तो उनको आप सपोर्ट करिए, हर एक बच्चों को, क्योंकि बहुत सारे क्या होता है ना कि हर इंडस्ट्री में एक जलन की भावना होती है। मैं हमेशा आर्यन को बोलता हूँ कि अपने उम्र के जो बच्चे उनको सपोर्ट करो, मैं भी करता हूँ, जितने भी हो सकता है कलाकार को, आर्यन की उम्र के हो, छोटे हो, बड़े हो या आर्यन से बहुत बड़े हो, मैं कोशिश करता हूँ जहाँ से अगर मेरी, चूँकि सर मुझे वो दिन याद है कि जब आर्यन को किसी काम के लिए कोई फ़ोन करता था कि आर्यन को बुलाइए हम परफॉर्म कराएंगे, तो मैं बड़ी, वो इंसान मेरे लिए भगवान बन जाता था। तो हम ये नहीं करें कि हम किसी को काम दे के हम भगवान बनना चाहते हैं, हम इंसान, हम वो हमें ज़िंदगी में कभी मत याद करें, लेकिन मुझे जो फीलिंग आती थी उस इंसान के लिए जब आर्यन को जो काम देता था, तो मैं चाहता हूँ कि कम से कम वो फीलिंग मेरे लिए उस सामने वाले को ना आए, लेकिन उस जब वो सामने निकल के जाएगा तो मुझे फीलिंग ये ज़रूर आएगी कि जिस तरह आर्यन कामयाब हुआ उस तरह वो बच्चे कामयाब हो। और हर माँ बाप चाहेंगे कि अगर आपके बच्चे का जिस लाइन में मन लग रहा है, वो सिंगिंग करना चाहता हो, एक्टिंग करना चाहता हो, डांसिंग करना चाहता हो, या वो राइटर बनना चाहता हो, या इंजीनियर बनना चाहता हो, डॉक्टर बनना चाहता हो, या एनीबडी, वो जिस क्षेत्र साइंटिस्ट बनना चाहता हो, वो जिस क्षेत्र में जाना चाहे, हम हर एक अभिभावक से आग्रह करेंगे सर कि अपने बच्चे को उसी क्षेत्र में लेके जाएँ।
बिल्कुल बिल्कुल, उसके दिमाग को भापना होगा, पढ़ना होगा, चूँकि माँ बाप से बेहतर कोई टीचर नहीं हो सकता है। माँ बाप ही बेहतर तरीके से उसको पढ़ सकता है। हर बच्चे का दिमाग पढ़ सकते हैं आप अपने बच्चों का किस चीज़ में मन लग रहा है उस क्षेत्र में उसको लाने की आप कोशिश करें, ताकि जब तक आप उस क्षेत्र में उसको वो, वो रास्ता नहीं दिखाएंगे जो वो चाहता है, तो आपके चाहने से कुछ नहीं होता है। वो जो चाहता है उसी क्षेत्र में उसको ले जाएं, निश्चित तौर से सार्थक होगा। पाठक जी बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए।
एक बस मैं अंत में एक बात कह के, चूँकि मैंने हमेशा एक कोटेशन बोलता था कि सोच मत अच्छा बुरा तैयार कर, सोच मत अच्छा बुरा तैयार कर, ख्वाब टूटे टूटने दे टूट मत, सोच मत सोच मत अच्छा बुरा तैयार कर, ख्वाब टूटे टूटने दे टूट मत, तू हिमालय की बुलंदियों से न डर, तू हिमालय की बुलंदियों से न डर, अरे तू है दरिया, रास्ता खुद एक दूसरा तैयार कर, खुद एक दूसरा तैयार कर।
हाँ जी, क्या बात है, बहुत बहुत धन्यवाद, लाजवाब, ज़बरदस्त।
चलिए,
और मैं आपको बता दूं कि जैसे कि सौरभ पाठक जी ने बताया, टिकट काटने तक का सफ़र शुरुआत हुआ था, पिताजी टिकट काटते थे, जैसे इन्होंने बताया, इन्होंने अपने एक बड़े भाई को एक जगह दिया, इन लोगों ने लग के, और आज देखिए एक बहुत बड़ा मुकाम और बहुत जल्द, हालांकि अभी आर्यन बाबू किसी परिचय के मोहताज नहीं है, लेकिन आने वाला समय जितना सुंदर दिख रहा है, अभी तो हमने नापी है मुट्ठी भर ज़मीन, अभी तो पूरा आसमान ही बाकी है।
क्या बात है। इसे
अभी तो नौ नौ साल की उम्र है आर्यन की, अभी तो पूरा इतिहास लिखना है, अभी तो अब क्या कहा जाए, काफ़ी अद्भुत।
कहते हैं ना, भैया की बात को पूरा कर दूंगा जाते जाते।
हाँ
अरे अभी तो दिन बाकी है, अभी तो पूरी रात बाकी है, अभी तो दिन बाकी, अभी तो पूरी रात बाकी है, और आर्यन बाबू में नापी है मुट्ठी भर ज़मीन, अभी तो पूरी की पूरी कायनात बाकी है।
हाँ, कायनात बाकी है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आर्यन बाबू को चमकाते रहिए और बहुत आगे जाएंगे आर्यन।
और SAMRIDHI NEWS को आप लोग अपना ढेर सारा प्यार दुलार और आशीर्वाद दीजिए, और हम चाहेंगे कि SAMRIDHI NEWS हमारा बिहार का सबसे नंबर वन चैनल बने। जिस तरह आर्यन बाबू को ये लोग नंबर वन बनाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, हम लोग भी चाहेंगे हमारा ये समृद्धि जो न्यूज़ चैनल है, हमारा अपना घर का चैनल, इसको आप लोग ढेर सारा प्यार दुलार और आशीर्वाद दीजिए।
चलिए बहुत चलिए बहुत बहुत धन्यवाद समय देने के लिए। लगातार खबरों के साथ बने रहिए और इसी तरह आर्यन बाबू से जुड़ी तमाम खबरों को आपको दिखाते रहेंगे, सौरभ पाठक जी से जुड़ी तमाम खबरों को दिखाते रहेंगे। कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं अशोक तिवारी, थैंक यू.